नमस्कार, मैं डॉक्टर मनीषा दीक्षित Pranayatan Ayurveda में आज आपके साथ हूँ। आज हम चर्चा करेंगे सोने पे Suhaga. Suhaga जिसके बहुत सारे अनगिनत फ़ायदे हैं और ये बहुत आसानी से बाज़ार में उपलब्ध भी है। इसके इतने फ़ायदे हैं कि इनको जानना बहुत ज़रूरी है। तो आइए इस वीडियो में हम देखें कि इसको आप कैसे प्योर कर सकते हैं, कैसे औषधीय प्रयोग में ले सकते हैं और अपने घरेलू उपयोगों में आप किस तरीके से इसको ले सकते हैं। इस पूरे विषय में हम इस वीडियो में देखेंगे, तो आप हमारे साथ अंत तक इस वीडियो में बने रहें। Suhaga, Tankana, Borax या Balsudha, बहुत सारे नाम हैं इसके, जिसको हम केमिकली कहते हैं N A two B four O seven. इसमें कुछ पानी के मॉलिक्यूल्स भी रहते हैं, इसके कारण ही ये फूलने की इसमें प्रवृत्ति होती है। आचार्यों के अनुसार Suhaga जो है वो उष्ण है, मतलब हॉट है नेचर में, साथ में तीक्ष्ण भी है और इसमें क्षारीय गुण पाए जाते हैं। इन्हीं सब गुणों के कारण ये हमारे लिए बहुत अधिक लाभदायक है। तो आइए सबसे पहले हम जानते हैं कि इस सुहागे को आप जब बाजार से लाते हैं तो इसको कैसे आप प्योर करेंगे। सबसे पहले अशुद्ध सुहागे को 50 ग्राम लेकर के कढ़ाई पर मध्यम अग्नि पर हम डालेंगे। उसके बाद इसको लगातार चलाते हुए धीरे-धीरे भूनते रहेंगे। एक चीज़ ध्यान रखें कि इसको लगातार चलाते रहें। सुहागे को भूनते समय आप देखेंगे कि इसके अंदर पानी के मॉलिक्यूल्स होने के कारण उनमें बुदबुदाहट आती रहेगी। ये Suhaga खील की तरह फूलता जा रहा है, इसीलिए इसको सुहागे की खील भी कहा जाता है। इस सुहागे में से पानी के मॉलिक्यूल समाप्त हो चुके हैं और ये बिल्कुल अब ड्राई हो गया है और सूख करके भुरभुरा हो गया है। अब इस सुहागे को हम कपड़े में रख करके छान लेंगे ताकि इसका मोटे पार्टिकल्स निकल जाएं। और ये जो हमें Suhaga प्राप्त हुआ है बिल्कुल बारीक है और आपके औषधीय प्रयोग के लिए रेडी है। इसे आप एयर टाइट कंटेनर में रख सकते हैं। अब सबसे पहले हम बात करते हैं बच्चों की, क्योंकि इसका नाम है Balsudha. और जो बच्चे तुरंत दूध पीने के बाद उल्टी कर देते हैं या जिनमें बार-बार फटा हुआ दूध निकलता रहता है या जिनका पाचन अच्छा नहीं होता है, तो माताएं काफ़ी परेशान रहती हैं। तो इसके लिए आप अपने नवजात शिशु को एक चुटकी भर Suhaga चटा सकते हैं। इसको आप चाहें तो शहद में भी मिला सकते हैं, नहीं तो ऐसे भी दे सकते हैं। इसके साथ साथ यदि बच्चा थोड़ा सा बड़ा है, माना कि छः महीने से ज़्यादा है और लगभग छः साल तक की आयु का है, तो उसको आयु के अनुसार हम पाँच से दस मिलीग्राम सुहागे की मात्रा पूरे दिन में दे सकते हैं, क्योंकि इसके अंदर हमारी डाइजेस्टिव फायर को बढ़ाने की क्षमता होती है। और जिन लोगों को मेटाबॉलिक रेट जिनका कम रहता है या जिनको बार बार ब्लॉटिंग की प्रॉब्लम होती है, गैस बनने लगती है, वो लोग भी रूटीन में सुहागे का प्रयोग कर सकते हैं। दूसरा, जिन लोगों में कई बार एब्डोमिनल पेन होता है, स्पेशली जो कोलिकी पेन होता है, उसमें भी सुहागे का प्रयोग किया जा सकता है, क्योंकि इसकी नेचर है एंटीस्पाज्मोडिक। दूसरा जो उसका फ़ायदा है वो है उन लोगों में जिनमें बहुत ज़्यादा ड्राई कफ हो जाता है और जिनमें कफ निकल नहीं पा रहा है, तो क्योंकि Suhaga हमारा कफ निस्सारक है, इसकी तीक्ष्ण प्रॉपर्टी है और ये गर्म भी है, तो हमारे म्यूकस को पिघला करके ये एक्सपेक्टोरेंट की तरह काम करता है। इसको आप लगभग 250 mg से 500 mg तक की मात्रा इसकी आप शहद में मिला करके दिन में तीन बार चाट सकते हैं, या आप चाहें तो सितोपलादी चूर्ण को एक से दो ग्राम लेकर के उसके साथ भी सुहागे को मिक्स करके लें। ये Suhaga ब्रोंकोडायलेटर का काम करेगा और साथ में जो ग्रीन या येलो कलर का म्यूकस आपके लंग्स में बन रहा है उसको भी विलयन कर देगा, उसको पिघला करके बाहर निकालना शुरू कर देगा। तो जितने लोग जिनको कि अस्थमा की प्रॉब्लम है, वीजिंग प्रॉब्लम है, ब्रोंकाइटिस है या फिर कफ की प्रॉब्लम है, वो लोग इस सुहागे का सेवन कर सकते हैं। आइए अब हम बात कर लेते हैं महिलाओं की, क्योंकि महिलाओं को कई बार आ, मासिक से संबंधित परेशानियां होती हैं, उनकी मेंस्ट्रुअल डिस्टर्बेंसेस होते हैं, कई बार उनमें ओलिगोमिनोरिया या महीना बहुत कम आता है। तो ऐसी स्थिति में भी सुहागे से बनी हुई प्रिपरेशंस जैसे रजा प्रवर्तनी वटी का हम प्रयोग कर सकते हैं। ये उनके मासिक स्राव को नियमित करने में सहायक होती हैं। इसके साथ साथ ये हमारे UTI या जिसको हम कहते हैं कि पेशाब में इन्फेक्शन होना, उसको भी सही करता है, क्योंकि सुहागे के अंदर एंटी माइक्रोबियल, एंटीबैक्टीरियल और एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज़ हैं। साथ ही ये हमारे शरीर के इन्फेक्शन को भी क्योर करता है। तो एक सुहागे के बहुत सारे फ़ायदे हैं। आप इसको यदि बार-बार आपके यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन हो रहा है तब भी आप सुहागे का नियमित रूप से प्रयोग कर सकते हैं। अगला फ़ायदा है कि जो हमारे आ, कुछ लोगों को स्किन की प्रॉब्लम होने लगती है या कई बार आपने देखा होगा कि नाखून जो है लोगों के ख़राब होने लगते हैं, तो ऐसी स्थिति में आप सुहागे को लेकर के उसको ऑलिव ऑयल के साथ मिक्स कर लें और उसका लेप नखूनों पे उससे मालिश कर सकते हैं। दूसरा, बहुत सारे लोगों में Dandruff की समस्या बहुत कॉमन है, तो Dandruff से निजात पाने के लिए आप क्या करें कि एक चम्मच Suhaga ले लें, उसको 30 से 40 M L coconut oil, olive oil या मस्टर्ड ऑयल जो आपके पास उपलब्ध हो उसके साथ उसको मिक्स कर लें और साथ में डालें एक नींबू का रस और इसको रात में आप इससे मालिश करके सो जाइए और सुबह को उठकर शैम्पू करिए, आपकी Dandruff भी ख़त्म हो जाएगी। साथ में कुछ लोगों को अब जैसे गर्मियाँ आ रही हैं, उनको समस्या होती है कि उनके पसीने में बहुत बदबू आ रही है, तो ऐसे लोगों को क्या करना है, एक चम्मच सुहागे को नहाते समय आप अपने पानी में मिक्स कर लें और उस पानी से आप नहा सकते हैं। इससे आपके पसीने की बदबू में आराम मिलेगा। साथ में कुछ लोगों में स्किन के ऊपर warts हो जाते हैं। warts एक उभार उभार से होते हैं जिसमें कई बार उन्हें देखने में भी गंदे लगते हैं और उनको खुजली भी रहती है। तो इसमें आपको थोड़ा सा ध्यान देना है कि सुहागे को एक स्टील की चम्मच में ले लें, एक चम्मच Suhaga स्टील की चम्मच में ले करके आप उसके अंदर नींबू का रस मिक्स कर लें और उसका पेस्ट अपने warts पर धीरे-धीरे लगाएं। इससे कई बार थोड़ी इरिटेशन होती है क्योंकि नींबू की प्रकृति है वो एसिडिक है और Suhaga हमारा एल्कलाइन है। थोड़ी देर में ये इरिटेशन शांत हो जाएगी, लेकिन यदि ज़्यादा दिक्कत है तो आप इसको प्रयोग ना करें। ये उपाय warts के लिए बहुत ही अच्छा उपाय है। एक चीज़ और कहूँगी कि कुछ महिलाओं में जो बिंदी का प्रयोग लगातार करती हैं और कई बार मार्केट में हमारी अच्छी बिंदी नहीं आती तो उनके माथे पर निशान पड़ जाता है। तो उनको क्या करना है, या फिर एक भाग Suhaga और उसमें दो भाग हल्दी का मिला लें और मिला करके उसका पेस्ट बना करके आप उस जगह पर लगा सकते हैं। आपकी बिंदी की एलर्जी है वो भी समाप्त हो जाएगी। एक छोटा सा उपयोग और बता देते हैं कि कुछ लोगों को लगातार बार-बार मुंह में छाले होने की समस्या होती है, तो बिल्कुल ना घबराएं। सुहागे को आप शहद में मिक्स करके उसको कॉटन बड से या मार्केट में बड्स अवेलेबल हैं उनसे आप हल्का सा वहाँ पर लेप कर सकते हैं। इसके साथ साथ लेकिन एक चीज़ और ध्यान रखने की ज़रूरत है, क्योंकि जिस चीज़ के फ़ायदे होते हैं उसके नुकसान भी हो सकते हैं। तो हमें ऐसा नहीं करना है कि Suhaga आसानी से अवेलेबल है तो बस हम इसका सेवन ही करते चले जाएं। मैक्सिमम आप इसको जब भी लें दो से चार हफ्ते तक लें, क्योंकि बहुत दिनों तक यूज़ करने पर इसके side effects भी हो सकते हैं। स्पेशली पुरुषों में यदि हम बहुत समय तक यूज़ करते हैं सुहागे को तो ओलिगोस्पर्मिया की प्रॉब्लम हो सकती है। साथ में जो हमारी गर्भवती महिलाएं हैं उन वो भी Suhaga लेने की कोशिश ना करें, क्योंकि Suhaga प्लेसेंटल बैरियर को क्रॉस करता है और फीटस को नुकसान पहुंचाता है। और एक चीज़ और ध्यान रखें कि जब भी आप सुहागे का सेवन करते हैं तो उसमें क्या चीज़ ना खाएं, क्योंकि कोई भी औषधि आप ले रहे हैं तो वो हमें कुछ ना कुछ परहेज़ तो बताती है। तो ऐसी समय जिस समय आप सुहागे का सेवन कर रहे हैं तो दही ना लें, चावल ना लें, खटाई, तली भुनी चीज़ें, ठंडी चीज़ें और बासी चीज़ों का प्रयोग ना करें और केला भी ना खाएं। तो इन सब चीज़ों को आप यदि नहीं लेंगे तो Suhaga आपके लिए बहुत अधिक फ़ायदेमंद होगा। अब बात आती है इसकी कितनी मात्रा हम बड़ों में लें और कितनी मात्रा हम बच्चों में लें। तो यदि हमारे जो छोटे बच्चे हैं लगभग छः साल तक के, उनमें मैंने जैसे पहला बताया आप मैक्सिमम 10 से 20 मिलीग्राम की मात्रा इसमें प्रयोग कर सकते हैं। और जो हमारे बड़े लोग हैं उनमें आप एक ग्राम तक की मात्रा को या दो ग्राम तक की मात्रा को पूरे दिन में ले सकते हैं। तो उम्मीद करती हूँ कि आपने देखा होगा कि हमारे सोने जैसे सुहागे के कितने अनगिनत फ़ायदे हैं और ये लोकोक्ति इसीलिए बिल्कुल चरितार्थ होती है कि इसके हमारे सारे systems पर ही फ़ायदे हैं। तो आशा करती हूँ कि आप इस सुहागे के जो प्रयोग हैं उनको करेंगे और उनसे होने वाले जो भी लाभ हैं उनको मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएंगे कि आपको क्या फ़ायदा हुआ। यदि आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो उसे लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। बेल बटन भी प्रेस करें ताकि आप फर्दर नोटिफिकेशंस ले पाएँ। और यदि आप हमसे कोई किसी डिजीज़ से संबंधित कोई कंसल्टेशन चाहते हैं तो उसका कॉन्टैक्ट नंबर हमारी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी है। धन्यवाद।